हैलो दोस्तों तो कैसे हो आप सब आप सब बढ़िया होंगे आज की इस वीडियो में बताने वाला हो निम्बू को पौदे को कैसे ग्रोग किया जाता है एलोवेरा के थूद तो इस वीडियो को सुरूश लेकर लास तक देखते यह वीडियो बहुत ही इन्फरमेटिव होने वाला दोस्तों तो चलिए वीडियो को सुरूश करते हैं एक निम्बू लेंगे और निम्बू को बीच से कटिंग करेंगे बीच से कटिंग करेंगे अच्छी तरह से और कटिंग करने के बाद दोस्तों ऐलोवेरा को लेंगे कटिंग करने के बाद दोस्तों ऐलोवेरा को लेंगे ऐलोवेरा को कट करेंगे और कट करने के बाद निम्बू के नीचले हिसे में ऐलोवेरा को लगाएंगे अच्छी तरह से ऐलोवेरा को लगाएंगे निम्बू के निचले हिस्से में और लगने के बाद उसको एक गंबले में ले जाके रखेंगे गंबले में रखने के बाद उसमें आफटर पंदरा दिन तक उसमें पानी डालते रहेंगे थोड़ा थोड़ा पानी डालने के बाद आप देखेंगे आफटर पंदरा दिन में उसमें एक पौधा ग्रोओ हो चुका है दोस्तों और निम्बू के निचे लिए इससे में उठाकर देखने पर उसमें जड़े भी की देखने में और जिए को लाइक कर देजिए चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिये और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ सेयर कर दिजिये तब तक के लिए जये हैं थाइंक्यू दोस्तों